ओ सजनी रे कैसे कटे दिन रात, कैसे हो तुझसे बात, ये जो सॉन्ग है ये trending सॉन्ग आपके कानों तक भी ज़रूर पहुंचा होगा। तो लापता लेडीज़ से जुड़ी हुई एक खुशखबरी आपको दे दूं। ये जो मूवी है वो ऑस्कर अवार्ड के लिए, बता दें आपको कि फॉरेन कैटेगरी के लिए भारत की तरफ से इसकी एंट्री हो चुकी है और ये बहुत ही खुशी की बात है। बता दें आपको फॉरेन फिल्म कैटेगरी में उनतीस फिल्में रेस में थी, जिसमें विकी कौशल की सैम बहादुर, रणबीर कपूर की एनिमल और कार्तिक आर्यन की चंदू चैंपियन। लेकिन तेरह सदस्यों को जूरी ने लापता लेडीज को चुना। कभी-कभी सिंपल स्टोरी को खूबसूरत अंदाज में अगर दिखाया जाए तो पब्लिक काफ़ी पसंद करती है। और अगर आपने अभी तक लापता लेडीज़ मूवी नहीं देखी है तो मैं आपको सजेस्ट करती हूँ कि आप जाइए और इसको ज़रूर देखिए। आप अगर कभी गांव में रहे हैं, गांव के कल्चर को आपने देखा है, इसे जिया है, तो आपको काफ़ी अच्छा महसूस होगा इस मूवी को देखकर। और अगर कभी गांव में नहीं रहे हो तब भी आप इस मूवी को देखिए, क्योंकि इससे आप समझ पाएंगे, गांव के कल्चर को देखेंगे और फिर आपको समझ आएगा कि अच्छा गांव में ऐसा भी होता है। दरअसल मूवी में घूंघट कल्चर को दिखाया गया है। फिल्म की कहानी एक ग्रामीण इलाके से शुरू होती है। गांव में शादियों का सीजन चल रहा है। दो युवक अपनी दुल्हन को लेकर के ट्रेन में चढ़ते हैं और दोनों दुल्हनों के चेहरे पर घूंघट है, जिसकी वजह से उनका चेहरा नहीं दिख रहा है। सफ़र खत्म होने के बाद दोनों दुल्हनें नीचे उतरती हैं और कहीं लापता हो जाती हैं। दरअसल ऑडियंस के लिए दुल्हन एक्सचेंज हो गई हैं, पर फिल्म में तो दुल्हन लापता हुई है। एक युवक जिसका नाम दीपक होता है, वो गलती से दूसरी दुल्हन पुष्पा को अपने घर ले जाता है। उसकी असल पत्नी फूल वहीं स्टेशन पर रह जाती है। घूंघट में होने के कारण फेस तो देखा नहीं, हाथ पकड़ा और चल दिए। दुल्हन शायद घूंघट नहीं लगाती तो गायब भी नहीं होती। तो बेसिकली मूवी में घूंघट की वजह से दुल्हन का गायब होने से लेकर के दोनों के मिलने तक का जो सफ़र है वो दिखाया गया है बड़े ही सुंदर तरीके से। और इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप खुद मूवी देखिए। हाँ, तो मैं आपको ये भी बता दूं कि फॉरेन फिल्म कैटेगरी में कई देशों से फिल्में ऑस्कर में पहुंचेंगी और इनमें से ऑस्कर ज्यूरी चुनिंदा फिल्मों को नॉमिनेट करेगी। अगले साल सत्रह जनवरी को नॉमिनेशन की घोषणा की जाएगी और दो मार्च को ऑस्कर अवार्ड सेरेमनी होगी और इसमें विनर्स का ऐलान होगा। तो विनर्स का ऐलान किया जाएगा अगले साल यानी कि दो हज़ार पच्चीस में। तो आप लोग भी विश कीजिए कि ये जो मूवी है लापता लेडीज़ वो विनर हो जाए, तो हमारे देश के लिए ये काफ़ी अच्छा होगा।